जय हिंद, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल स्काउटिंग सीखो और सिखाओ में स्वागत है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम mohdisrail। आज मैं आपको बताने वाला हूं द्वितीय सोपान के क्वेश्चन नंबर चार के ई पॉइंट को बताऊंगा। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। इस क्वेश्चन में दिया है कि शर्तों को जानें, पैमाना, दिशा, पारंपरिक संकेत, समोच्च और ग्रिड संदर्भ। यानी इस क्वेश्चन का मतलब है कि आप इनके बारे में जानें या जानकारी होनी चाहिए। पहला है पैमाना। तो पैमाना क्या है या किसे कहते हैं? तो पैमाना स्थल पर वास्तविक दूरी तथा मानचित्र पर दिखाई गई दूरी के बीच का अनुपात होता है। तो किसी दूरी को पैमाने की सहायता से दूरी को मिलीमीटर या सेंटीमीटर में बदलकर मैप यानी मानचित्र की दूरियां तय की जाती है, जिससे हम मैप में किसी स्थान की दूरी का पता लगाते या लगा सकते हैं। जैसे उदाहरण स्वरूप, घर से मेरे ऑफिस की दूरी 50 किलोमीटर है, तो हम मानचित्र पर एक सेंटीमीटर बराबर 5 किलोमीटर मान लेते हैं। तो इस प्रकार 5 सेंटी बराबर 50 किलोमीटर हो जाता है। तो जब हम इसे मानचित्र पर देखेंगे तो मेरे घर से ऑफिस की दूरी मानचित्र पर 5 सेंटीमीटर दिखाएगा। इसके बाद है दिशा। दिशा क्या है? तो दिशा यानी डायरेक्शन। तो दिशा हमें अनेक दिशाओं की पहचान कराती है। मुख्य दिशाएं चार होती हैं, उत्तर, दक्षिण, पूरब और पश्चिम। और इसके बाद कंपास के अनुसार दिशाएं 16 होती हैं, जो मैंने आपको पहले ही बता दिया है। उस वीडियो का वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से देख समझ और लिख सकते हैं। अगर मानचित्र पर दिशा का पता लगाना है तो मानचित्र पर दिशा का पता लगाने या सबसे सरल व आसान तरीका है कि जब आप मानचित्र को अपने सामने सीधा रखते हैं तो सबसे ऊपर उत्तर दिशा होती है, नीचे की तरफ दक्षिण दिशा, उसके दाएं में पूर्व दिशा और बाईं तरफ पश्चिम दिशा होती है। इसके बाद है पारंपरिक संकेत। तो पारंपरिक संकेत में प्रसिद्ध किला, मकबरा, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, चर्च, ईदगाह, पक्की सड़क मार्ग, कच्ची सड़क मार्ग, नदी, बड़ी रेलवे लाइन, छोटी रेलवे लाइन इत्यादि संकेत मैप यानी मानचित्र में दर्शाए गए होते हैं, जिन्हें पारंपरिक संकेत कहते हैं। चित्र में देखकर आप समझ सकते हैं। इसके बाद है समोच्च और ग्रिड संदर्भ। तो पहला है कंटूर यानी समोच्च रेखाएं। तो कंटूर यानी समोच्च रेखाएं किसे कहते हैं? तो कंटूर यानी समोच्च रेखाएं ऊंचाई निर्धारित करने के लिए उपयोग की जाती है, जिसकी ऊंचाई समुद्र तल से, ऊंचाई का अर्थ है फीट में ऊंचाई या मीटर में समुद्र तल से ऊंचाई के बराबर हो, यानी कि किसी क्षेत्र के मानचित्र पर समान ऊंचाई के जुड़ने वाले बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाएं समोच्च रेखाएं कहलाती हैं। अब यहाँ हमें बच्चों को समझाना है कि कंटूर लाइन यानी समोच्च रेखाएं कैसी होती हैं, यह किस तरह से होती हैं, तो हम इसे आसान भाषा में समझाने का प्रयास कर रहे हैं। कंटूर यानी समोच्च रेखाओं के बहुत से प्रकार हैं। मैं आपको उदाहरण स्वरूप एक या दो बताने का प्रयास करता हूं, जिससे आप बच्चों को समझने में आसानी हो। जैसा कि आप मानचित्र में देख रहे हैं कि जब कागज पर बनाया गया है तो बस लाइन खींच खींच कर बनाया या दर्शाया गया है। उसके बाद उसको थ्री डी रूप में दिया गया है। उसके बाद आप देखेंगे कि यह रियल में ऐसा पहाड़ होता है और इसे जब कागज पर दर्शाते हैं या बनाते हैं तो इसे बीच से ऊपर घटते क्रम में बनाते या लिखते जाएंगे, जिससे हमें पहाड़ का कंटूर यानी समोच्च रेखाओं का पता चलता जाएगा। जिस तरह का पहाड़ होगा उस तरह का चित्र और कंटूर यानी समोच्च रेखाएं होंगी। चित्र में देखकर आप समझ सकते हैं। ठीक उसी प्रकार अगर किसी तालाब या झील की कंटूर यानी समोच्च रेखाओं को देखना है तो ठीक उसी प्रकार ऊपर से नीचे तक लिखते जाएंगे और इस तरह से जो उसका कंटूर यानी समोच्च रेखाएं हैं वह हमें पता चलता जाएगा।
घटते क्रम में।
चित्र में देखकर आप समझ सकते हैं। इसके बाद दूसरा है ग्रिड। तो ग्रिड किसे कहते हैं? तो मानचित्र पर जो लाइन खींची रहती है नीचे से ऊपर और बाएं से दाएं, उसे ग्रिड लाइन कहते हैं। और जो उन लाइनों से यानी बीच में जो वर्गाकार नुमा बॉक्स बना रहता है उसे ग्रिड कहते हैं। चित्र में देखकर आप समझ सकते हैं। इस ग्रिड लाइन को स्टिंग लाइन यानी पूर्वी रेखाएं और इस लाइन को नॉर्दिंग यानी उत्तरी रेखाएं भी कहते हैं। वह कैसे? तो जो रेखाएं दक्षिण दिशा से उत्तर दिशा की ओर जाती हैं उसे नॉर्दिंग लाइन यानी उत्तरी रेखाएं कहते हैं, और जो रेखाएं पश्चिम दिशा से पूरब दिशा की तरफ जाती हैं उसे स्टिंग लाइन यानी पूर्वी रेखाएं कहते हैं। चित्र में देखकर आप समझ सकते हैं। इस क्वेश्चन का उदाहरण स्वरूप आंसर Description में आपको pdf link मिल जाएगा, आप वहां से देख समझ और लिख सकते हैं। तो दोस्तों, स्काउटिंग से जुड़ी जानकारी देखने, पाने व जानने के लिए आप सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। जय हिंद।